Hello guys, welcome back to my new videos. हम बात करने वाले हैं bank nifty के बारे में। आज bank nifty का एक्सपायरी था, बट एक्सपायरी की तरह bank nifty ने मूव नहीं करके दिया। हालांकि हमने आप लोगों को एक ट्रेड ज़रूर बना के दिया मॉर्निंग टाइम में ऑलमोस्ट 80 पॉइंट्स का, लेकिन एक सेकेंड 80 पॉइंट या फिर थोड़ा सा और ज़्यादा था, 90 पॉइंट के आसपास का, तो मैं 80 मान के चलता हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। मैं बताऊंगा कैसे क्या ट्रेड दिया था। आज हमारे मेंबर्स ने अच्छा प्रॉफिट बनाया, जबकि मार्केट बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। मोस्ट ऑफ द प्रॉफिट हमने मॉर्निंग के मूव में बनाया, उसके बाद मार्केट साइडवेज हो गया, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो। ये जो रेक्टेंगल है इसको अगर मैं बड़ा करूँ तो आपको समझ आएगा कि मार्केट मोस्टली इसमें था। मैंने यहाँ तक क्यों लगा रखा है मैं बताऊंगा उसके पीछे का रीज़न, देन इसको हम बड़ा कर देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सबसे पहले आज का प्रॉफिट, आज की ट्रेड्स एंड कल का प्लानिंग क्या रहने वाला है, सब कुछ डिटेल में समझाएंगे। तो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, सो that तुम्हारे भाई को थोड़ा सा सपोर्ट मिले। चलिए तो टेलीग्राम की बात करें तो 1.4 के सब्सक्राइबर सबसे इंपॉर्टेंट है। डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उधर से ही जाना, फेक चैनल पे मत चले जाना, ये आपके लिए प्रॉपर फ्री रहने वाला है। इधर मैं जो भी बताता हूँ वो फ्री में मिलता है आप लोगों को। उसके बाद अगर आप पैसे बनाओ तो फिर मेरा सर्विस लेने का ट्राई करो, ठीक है। अगर तुमको सब अच्छा लगे, पैसे बन जाए इधर से, तभी लेना। यही मैं सबको बोलता हूँ कि पहले इधर से पैसा बनाओ, पहले जो फ्री में आपको बता रहा बंदा वहाँ से लो, तब उसकी सही नॉलेज का इस्तेमाल करो, ठीक है। तो यहाँ पर हमने मॉर्निंग में आप लोगों को लेवल्स दिए, उसके बाद मैंने आप लोगों को ट्रेड दिया। कहाँ पे ट्रेड दिया, एक बार ये जनवरी 5 है, नीचे आ जाते हैं, ठीक है। चलो सबसे पहले प्रॉफिट दिखा देता हूँ आज का, उसके बाद बात करेंगे आपको ट्रेड कहाँ पे दिया था, क्योंकि आज हमारा हर एक मेंबर ग्रीन में क्लोज किया है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ से शुरू करते हैं। प्रॉफिट, प्रॉफिट देखते जाओ कितना प्रॉफिट है, तीन हज़ार सात सौ, पाँच सौ, तेरह सौ, तीन हज़ार दो सौ, तेरह सौ पचास, सात, चार हज़ार सात सौ, उसके बाद छः सौ बासठ, सात सौ साठ, सोलह हज़ार, तीन हज़ार नौ सौ साठ। उसके बाद ये हमारा nifty का बूम ट्रेड आज के दिन हमने वापस से बनाया है। कल के दिन हमने बनाया था, वो भी हमारा ऑलमोस्ट 250 गया था पुट साइड में। आज हमने कॉल साइड में बनाया तो वो भी 270 प्लस गया। जाके चेकआउट कर लेना, टाइमिंग देख लो, प्रीमियम देख लो, और उसके बाद कहाँ तक गया है मार्केट एंड होते होते वो भी देख लेना। उसके बाद 10,000 का प्रॉफिट, उसके बाद 2,600 का प्रॉफिट, उसके बाद 22,000 का प्रॉफिट, उसके बाद 1,290 का प्रॉफिट, और उसके बाद टोटल गेन 9,000। उसके बाद मैंने nifty का वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर दिया, तो जाके देख लेना, आपके लिए फ़ायदा होगा कि कल किस तरीके का मूवमेंट आ सकता है। आप लोग को मैंने ट्रेड कहाँ पे दिया था, एक सेकंड दो, ये था ट्रेड 47,300 के ऊपर स्कैल्प बनेगा एंड रिस्की है थोड़ा क्योंकि मार्केट वॉलेटाइल है, मैं बताऊंगा क्यों, ठीक है। और, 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 और एक सेकंड दो, यहाँ पर मैंने आप लोग को ये भी बोला है कि पुल बैक आया है, अब जब निकलेगा तब लेना, 945, ठीक है। अब जाके हम थोड़ा सा चार्ट देख लेते हैं कि 945 के अराउंड क्या सीन चल रहा था। तो यहाँ पर अगर आप नोटिस करोगे, यहाँ पर कैंडल्स को बड़ा कर लिया है सो that आपको मैं अच्छे से समझा पाऊँ। मैंने आज एक ही ट्रेड दिया आप लोगों को क्योंकि मार्केट अच्छा नहीं था, ठीक है। बताऊंगा मैंने अपने मेंबर्स को कहाँ कहाँ ट्रेड दिया सो that आपको समझ में आए कि आज बहुत ज़्यादा भी नहीं बना था। तो 3300 का लेवल देखो, ये एग्जैक्ट लेवल 300 का है। यहाँ पर देखो ये कैंडल आई, ये 300 के नीचे रह गई और यहाँ पर ये पुल बैक आया। इस कैंडल पे मैंने बोला कि अब जब मार्केट निकलेगा तब आप ले लेना। तो यहाँ पर देखो जब निकला है तो रिवर्स नहीं, सीधा आपको 90 पॉइंट ऊपर जाके टच किया, ठीक है, समझ गए। कल भी हमने ऐसा दिया था ट्रेड, परसों भी दिया था ट्रेड, आप जाके टेलीग्राम पे चेकआउट कर सकते हो। तो ये ट्रेड था जो हमने आप लोगों का बनवाया। हमने अपने मेंबर्स का ट्रेड कहाँ बनवाया, हमने अपने मेंबर्स का ट्रेड यहाँ पे बनवाया, हमने अपने मेंबर्स का ट्रेड यहाँ पे बनवाया, हमने अपने मेंबर्स का ट्रेड यहाँ पे बनवाया। हालांकि ये वाला जो मूव था बहुत फास्ट था, मार्केट ऊपर नीचे सबके एसएल काट दिया होगा। जिसने एग्जैक्ट टाइमिंग एग्जैक्ट लेवल पे लिया होगा, मैंने अपने मेंबर्स को लेवल दिए थे 47,210 के नीचे। 210 मतलब यहाँ कहीं पे आता है, इसमें नहीं निकला 210, इसमें नहीं निकला 210, इस कैंडल में ही निकला है। तो ये 210 से लेके ऑलमोस्ट 125 तक गया है, 80 पॉइंट का विद इन अ मिनट आया है। ये एक मिनट के अंदर इतना बड़ा मूव आया और मार्केट वापस चला गया। तो जिसने स्कैल्प कर लिया कर लिया, अदरवाइज वो फंस गया होगा और यहाँ पे उसका स्टॉप लॉस गया होगा। आज के स्टॉप लॉस की बात करी जाए तो मार्केट ने यहाँ पे आपका स्टॉप लिए, स्टॉप लॉस लिया। मैं समझाता हूँ, ये चीज़ समझो, आपको फ़ायदा देगी। देखिए मार्केट ने एक ग्रीन कैंडल बनाया, ठीक है, मार्केट ने इसके लो को तोड़ा, मार्केट ने यहाँ पे एंट्री कराई और मार्केट ने रिवर्सल ले लिया, ठीक है। मार्केट ने यहाँ, तो यहाँ पे एसएल हंट हुआ है, लेकिन हमारे मेंबर्स ने यहाँ प्रॉफिट बनाया है। यहाँ पे अगेन मार्केट ने अपने हाई के ऊपर एंट्री कराई, ठीक है। मार्केट में यहाँ पे एंट्री हुई होगी लोगों की, because इतना फास्ट मोमेंटम था, यहाँ पे एंट्री नहीं हुई होगी, लेकिन हमने अपने मेंबर्स को पहले से बता के रखा था ये लेवल, पहली चीज़। बट I know पहले अगर किसी ने पुट में ले लिया तो इतना जल्दी कोई ले नहीं पाता है। मैंने अगेन अपने मेंबर्स को एंट्री कराई थी, बताऊंगा कहाँ पे। मार्केट यहाँ पे आया, मार्केट ने ये एंट्री कराई, मार्केट ने ये एसएल काटा। मैंने अपने मेंबर्स को ट्रेड दिया था 47,220 के ऊपर, जब ये रेड कैंडल बना रहा था तब, और 220 से हमारा मार्केट गया कितना, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 300, 260 70 मार्केट इस कैंडल में गया था। मैंने तभी एग्जिट करने को बोल दिया था because scalping था, स्कैल्पिंग में जल्दी निकल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, मोमेंटम पे काम होता है। तो इस कैंडल में भी मैंने ट्रेड दिया, इस कैंडल में भी मैंने ट्रेड दिया। ये वाला थोड़ा सा रिस्की था बट दिया, और उसके बाद हमने नहीं दिया, उसके बाद नहीं दिया, मोमेंटम ही नहीं था, मार्केट बहुत ही घटिया चल रहा था यहाँ पे। तो देखो एसएल हंटिंग यहाँ हुई, एसएल हंटिंग यहाँ हुई, एसएल हंटिंग यहाँ पर भी हुई। जिन्होंने यहाँ पर ऊपर पोजीशन बनाने की कोशिश की होगी उनका भी एसएल काटा मार्केट ने, एसएल हंटिंग यहाँ पर भी हुई।
एस एल हंटिंग यहाँ पर भी हुई, एस एल हंटिंग यहाँ पर भी हुई। बहुत सारा एस एल हंट हुआ है आज के दिन में मार्केट में bank nifty में, because bank nifty का अच्छा मोमेंटम था ही नहीं, ठीक है। इसलिए मैंने आप लोगों को ये ट्रायंगल बना के दिया क्योंकि मैंने आप लोगों को 47,300 के ऊपर कॉल दिया था और वहाँ से एक अच्छा मूव यहाँ तक का आया था। अब ये पूरा जोन चला गया है साइडवेज में, तो अब इसको हम कर लेते हैं बड़ा। तो अभी हम कहाँ पर हैं, 47,360 पे। हाई क्या हमारा 47,400 पे। मैंने अपने मेंबर्स ग्रुप में डाला था कि 47,400, 450 एक इंपॉर्टेंट लेवल है, उसके ऊपर ही मार्केट में बड़ा मूव वापस से देखने को मिलेगा। चलिए उसके पीछे की कहानी को समझते हैं कि कल क्या हो सकता है। अगर आप यहाँ पे फिब रिट्रेसमेंट लेंगे, दो चीज़ बन रही हैं, दोनों चीज़ के ऊपर बात करेंगे। तो यहाँ पर इसको ले लिया। मार्केट में कल के दिन फॉल कहाँ से आया था, ये रहा हमारा हाई, ये रहा हमारा आज का लो। एक सेकंड सही से मार्क करने दो, वरना तुम लोग बोलोगे सही से मार्क नहीं किया है। चलिए, एक तो हमारा ये हो गया फिफ्थ रिट्रेसमेंट, एक ये हमारा जो एक जोन रहा है परसों के दिन, ठीक है, एक ये जोन। अब देखते हैं क्या कहानी बनती है। यहाँ पे देखोगे, अगर आप नोटिस करोगे तो आप लोग को कुछ नोटिस कराना चाहता हूँ, फोकस करना, अपने चार्ट में इसको बना लेना, ठीक है। आज का दिन अच्छा गया है, होपफुली हमारा कल का दिन भी अच्छा जाएगा। 47,472 50% का लेवल है, ठीक है, ध्यान है 47,472। मैंने क्या बोला है, मार्केट हमारा 400 450 के ऊपर टिक जाएगा तो हम वापस से बुलिश हो जाएंगे मार्केट में। यानी कि ये जो इंपॉर्टेंट एरिया है ना 47,500 का, ये बहुत क्रूशल रहने वाला है। यहाँ पर पहली चीज़ ट्रेंड लाइन, दूसरा चीज़ ये वाला जो जोन जहाँ मार्केट रुका था जोन, तीसरा हमारा 50% का एरिया। ये तीन चीज़ें मीट एक साथ कर रही हैं, तो इसका जब ब्रेकआउट आएगा तो मार्केट में अगेन एक बड़ा मूव आपको अपसाइड देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो आपको अब क्या करना है, प्लानिंग बता देता हूं मैं। अगर हम 47,470 के ऊपर थोड़ा भी टिकते हैं, 5 मिनट की कैंडल आपको लेना है, कॉल साइड में ट्रेड, आपका स्टॉप लॉस बड़ा नहीं रहेगा इसमें, पहली चीज़, ठीक है। यहाँ पर ये ट्रेंड लाइन व्रेंड लाइन निकल जाएगी तो फिर और बढ़िया मूव आ जाएगा। और मूव कहाँ तक आ सकता है, आपका पहला मूव आएगा ये एरिया तक, यानी कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 47,600 620 तक। दूसरा मूव आएगा 47,700 730 तक। तीसरा मूव आएगा 47,900 तक, ठीक है। ये तीन आपके एरिया रहने चाहिए कॉल साइड में। अगर मार्केट में मोमेंटम आएगा तो आप यहाँ तक लेके चल सकते हो, ठीक है। पहला ये वाला 600 वाला एरिया, 700 से 730 वाला एरिया, और यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत करेगा इस एरिया में मार्केट हो सकता है कि साइडवेज भी हो जाए, ठीक है। अब बात करें डाउन साइड की, तो डाउन साइड के चांसेस क्या हैं। मार्केट 50% को जाए, इसके नीचे निकले तो आप लोग 47,360 के नीचे भी ट्रेड प्लान कर सकते हो पुट साइड में, और बोलूँ तो 47,350 के नीचे कर सकते हो, एक राउंड लेवल ले लो पहला। दूसरा, अगर आप यहाँ पर ही एक रेड कैंडल बनते हुए देख लेते हो, यानी कि 47,450 60 के अराउंड, तो भी आप एक छोटे रिस्क के साथ जा सकते हो पुट साइड में, ठीक है। लेकिन बनने देना कैंडल, पहले ही मत घुस जाना, ठीक है। उसके बाद टारगेट आपके 47,200 220 के रहेंगे। अगर आप पुट साइड में निकलते हो, मार्केट वापस यहाँ पे आएगा, मार्केट वापस 47,000 को टच करेगा अगर ये 50% से घूम गया तो, ठीक है। तो डिपेंड करेगा मार्केट किस तरीके से इस एरिया में प्ले आउट होगा, वही कल का दिन डिसाइड करेगा। अगर हम गैप डाउन ओपन होते हैं तो हमें ये लेवल मार्क करके रखना है, जहां से रिजेक्शन मिले आप पुट साइड में चले जाओगे। कॉल साइड में हम 47,450 500 के इसके ऊपर ही प्लान करेंगे। तब तक प्लानिंग में थोड़ा सा दिक्कत रहेगी, तब तक शायद नहीं करें। अगर कुछ करूंगा तो मैं वो आप लोगों को टेलीग्राम पे बताऊंगा, और टेलीग्राम का लिंक आपको कैसे मिलेगा, डिस्क्रिप्शन से ही लेना, कहीं और से मत लेना, किसी और गलत चैनल में मत जुड़ जाना, रिक्वेस्ट है आप लोगों से। ओके, तो आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा सब कुछ, किस तरीके से प्लानिंग है कल की। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है मेरे से पूछ लो, मैं उसका आंसर आपको करके दे दूंगा। थैंक यू सो मच. मिलते हैं आप लोग कल सुबह प्री मार्केट वीडियो के साथ, एंड फिर मिलेंगे लाइव अपने टेलीग्राम पर, जहां पर मैं करूंगा आपकी हेल्प और बनेगा आपका पैसा। Thank you.